हाय फ्रेंड्स, मैं आरती अपने यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आप लोगों को एक और वीडियो सिखाने वाली हूँ जिसमें आपको एक khoichadani. तो फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें और प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक दूसरे के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर करें और लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स। जो आप लोग लाइक लाइक करिएगा तभी मुझे आगे वीडियो बनाने में थोड़ा सा दिलचस्पी रहेगी। अगर आप लोग लाइक नहीं करते हैं और कमेंट नहीं करते हैं तो समझ में नहीं आता है जो आप लोगों को मेरा वीडियो और मेरा सिखाया हुआ आपको अच्छा लगता है कि नहीं, मैं ये जान नहीं पाती हूँ। तो इसलिए प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग कमेंट ज़रूर करें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं एक ये woolen rumal के जैसा गोल बनाई हूँ और इसको मैं दो पार्ट में बनाई हूँ और इसको मैं जोड़कर एक khoichadani का रूप दूंगी। जो ये khoichadani कैसे बनेगा, तो इसके लिए फ्रेंड्स देखिए आप लोगों को सौ ग्राम ऊल ले लेना है और दस नंबर का crosia, और आपको जो ऊल लेना हो फोर प्लाई, टू प्लाई या थ्री प्लाई या फोर प्लाई, तो कोई भी आप ऊल लीजिएगा तो उसके मुताबिक आप लोग एक crosia ले लीजिएगा। तो मैं इस khoichadani में लेस का यूज़ की हूँ, तो अगर आप लोग लेस लेना चाहें तो लेस ले सकते हैं दो मीटर। और मैं ये थोड़ा सा बड़ा बता रही हूँ, तो ये देखिए मैं इसमें लेस लगाई हूँ एक पार्ट में और एक पार्ट में आप लोगों को बता रही हूँ जो कैसे आप लोग लेस को लगाइएगा। और इधर देखिए जो इधर मैं एक कपड़ा काट करके लगाई हूँ, तो मैं एक वीडियो डाल चुकी हूँ जो उसमें आप लोग कैसे कपड़ा को लगाइएगा, तो आप लोग वो वीडियो आप लोग निकाल कर देख सकते हैं जो कपड़ा उसमें मैं कैसे बताई हूँ लगाने के लिए। तो यहाँ थोड़ा सा मेरा लेस घट गया है, तो यहाँ मैं सितारा का उपयोग करूँगी, तो वो मैं आगे आप लोगों को बताऊँगी वीडियो में, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। और इसमें देखिए जो आप लोग यहाँ से शुरू कीजिएगा, तो मैं एक बार इसमें लेस को टाँक दी हूँ और दूसरा बार इसको इस तरह से आप सुई की सहायता से थोड़ी थोड़ी दूर पर इसको जैसे आप लोग बखिया डालते हैं सुई से, उस तरह से आपको टाँकना है। इस ऊपर woolen rumal के ऊपर आप लोग रखिएगा और इस तरह से सुई की सहायता से इसको लेस को मजबूती से, ये थोड़ा सा एक उंगली चौड़ा है, तो देखिए अगर मैं एक साइड सिल लूँगी तो अच्छा नहीं लगेगा, इसके लिए मैं इसको दोनों साइड में यहाँ और ऊपर दोनों, ऊपर और नीचे दोनों सिली हूँ, तो ये बैठा हुआ है, अच्छा लग रहा है। तो आप लोग इस अगर ऐसा लेस डालिएगा तो ऊपर और नीचे दोनों साइड में आपको इस तरह से गोल करते हुए लेस को बैठाते चल जाना है, तो ये आपका लेस इसमें सेट हो जाएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये लेस मेरा बन लगाने का काम ख़त्म हो गया है इसमें। तो अब मैं इसमें कुछ थोड़ा सा मोती लगाऊंगा, तो आप लोग कुछ मोती लगाऊंगी तो आप लोग देखिए इस तरह के मोती आपको जो दिख रहे होंगे स्क्रीन पर, ऐसा वाला मोती। अगर आप लोग इससे बड़ा लेना चाहें तो बड़ा भी ले सकते हैं, नहीं तो आप लोग इस तरह का सितारा लगाना चाहें तो आप लोग सितारा का भी यूज कर सकते हैं। तो इसमें मैं देखिए सिर्फ बीच में इस तरह से मोती को सुई की सहायता से टाँक कर लगाई हूँ। तो आप लोग यहाँ देखिए, मैं इसमें लगाने के लिए आप लोगों को बता रही हूँ। तो आप लोग रेड कलर का धागा सुई में डालकर इस तरह से थोड़ी थोड़ी दूर पर मोती को आप लोग टाँकते जाइएगा। फिर एक मोती लगा, लगाने के बाद आप लोग दूसरा मोती इस तरह से लीजिएगा और इस तरह से थोड़ी थोड़ी दूर पर आपको इस तरह से मोती लगाने हैं। तो फिर मैं आपको दोनों पल्ला को कैसे जॉइंट करके इसको khoichadani बनाएंगे वो आप लोग देखिएगा वीडियो, तब आप लोगों को समझ में आएगा। तो इस तरह से पहले आप लोग मोती को, ये जो बीच में आपको गोलाकार दिखाई दे रहा है, यहाँ आपको इस तरह से मोती लगाकर इस तरह से आपको गोल बनाना है। उसके बाद मैं इस दोनों पल्ला को इस तरह से ज्वाइंट करके बताऊंगी जो आप लोग कैसे इसको सिलाई कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा मोती लगाने का काम इसमें भी ख़त्म हो गया है। तो अब मैं दोनों पल्ला को सेट करके देखिए थोड़ा दूर मैं इसको सिलाई कर ली हूँ। तो अब आप लोग ध्यान से देखिएगा, जो दोनों को आपको उल्टा करके रखना है और एक भाग को इस तरह से दोनों भाग को पकड़ते हुए आप लोग देखिए, मैं यहाँ से यहाँ तक थोड़ा दूर सिलाई की हूँ और आप लोगों को सिलने में कोई दिक्कत नहीं होगा, ये मुझे बताने का, बताने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी आप लोग देखिए, जो दोनों को जॉइंट करते हुए आपको इस तरह से सुई की सहायता से सिलाई कर लेना है। और थोड़ा दूर आप लोग आगे में जितना बड़ा आप इसका मुंह रखिएगा डालने के लिए इसके अंदर खोइछा, आप लोग उस तरह से इसको और इसको मिलाते हुए लेस को आपको नहीं पकड़ना है, सिर्फ दोनों भाग को सिलना है। तो इस तरह से आप लोग मिलाते हुए सुई से सिल लेना है पहले एक बार, और फिर आप लोग दोबारा सिलाई करते हुए इसको मजबूत करने के लिए दोबारा आप लोग इसकी सिलाई कर लीजिएगा। तो इस तरह से आपको इस khoichadani के चारों बगल में सिलना है और थोड़ा दूर आप लोग यहाँ पर इसका मुंह खुला छोड़िएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये khoichadani की सिलाई कंप्लीट हो गई है। तो मैं अब आपको सीधा करके दिखलाती हूँ। तो देखिए सीधा करने के बाद ऐसा khoichadani बनकर तैयार हुआ है। यहाँ पर मेरा थोड़ा सा लेस घट गया था तो मैं यहाँ पर सितारा सीकर डाल दी हूँ। तो यहाँ देखिए इस तरह से आपको दिखेगा चारों साइड में, और ये इसका मुंह हो गया। इसके अंदर हम लोग खोइछा रखेंगे और आप लोग किधर से भी इसको सीधा बना सकते हैं, इस साइड से भी और इस साइड से भी। तो मैं इधर सीधा बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैं एक पम पम सेट करूँगी बीच में इधर। तो ये भी मैं सुई की सहायता से इसको सिलाई करूँगी। तो आप लोग अंदर से इसके ऊपर से सुई को निकालिएगा और तीन चार बार इसको इस तरह से सिल लीजिएगा ताकि ये मजबूत हो जाए। और इसमें मैं अब डोरी बनाऊंगी, तो आप लोग वीडियो पर बने रहिए, वीडियो को लास्ट तक देखिए जो इसका मैं डोरी आप लोगों को कैसे बताती हूँ। तो पहले आप लोग यहाँ पर पम पम अच्छी तरह से सेट कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं डोरी आप लोगों को बता रही हूँ। तो आप लोग वूल को यहाँ पर crosia की मदद से जॉइंट कीजिएगा इस तरह से, दो बार इस तरह से आपको जॉइंट करना है। और फिर यहाँ से आपको चार बार वूल को खींचना है और फिर इस तरह से आपको सिंगल crosia से जॉइंट करना है। फिर एक चेन और फिर यहीं पर चार बार मोटा चाहते हैं तो चार बार, अगर पतला चाहेंगे तो आप लोग तीन बार ऊल को खींचिएगा और सिंगल crosia से ज्वाइन करते हुए फिर इधर आपको मुड़ जाना है और फिर यहीं पर आपको चेन के बीच से आपको तीन बार crosia से ऊल को खींचना है और सिंगल crosia से ज्वाइंट करना है, फिर एक चेन और फिर यहीं सेम जगह पर आपको तीन बार ऊल को खींचकर सिंगल crosia से ज्वाइंट करना है। तो आपको इसी को बार बार रिपीट करते हुए आपको जितना लंबा ज़रूरत हो डोरी बनाने के लिए आप लोग इसको डोरी बनाते जाइएगा। तो मैं आपको लास्ट में डोरी के एक फ्लो, फ्लावर बनाऊंगी, तो वो मैं अब आपको बताऊंगी। तो मैं दोनों साइड में डोरी बना लेती हूँ, उसके बाद आप लोगों को आगे तो इसी तरह से आप लोग डोरी बनाइएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये डोरी मैं बनाकर कंप्लीट कर ली हूँ एक साइड में, और यहाँ पर मैं बांधने के लिए ये आपको उन्नीस बार आपको इस तरह से डिज़ाइन को बनाना है। उसके बाद आप लोग यहाँ से चेन बनाकर उसके बाद ये लास्ट में एक छोटा सा फ्लावर आप लोग बना लीजिएगा। तो ये देखिए आप लोग कैसे बनाइएगा। तो इसके बीच में आपको एक दो दो चेन डालकर फिर इस बीच में आपको इस तरह से चेन डालना है। बीस चेन आपको, चालीस चेन आपको यहाँ से बनाने हैं। और उसके बाद आप लोग लास्ट में एक फ्लावर, आप लोग चाहें तो डोरी में आप लोग मोती या सितारा आप लोग यहाँ से यहाँ तक सजा सकते हैं। सुई की सहायता से आप लोग इसमें मोती सिल लीजिएगा। तो आप लोग देखिए जो मैं लास्ट में फ्लावर कैसे बनाती हूँ। तो इस तरह से आपको पहले चेन बनाना है। तो इस तरह से आप लोग यहाँ से दोनों को नाप लीजिएगा और आपको इतना बड़ा करना है। चालीस चेन डालने के बाद आप लोग यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः और फिर यहाँ आपको सिंगल crosia से इसको ज्वाइंट करना है इस तरह से। और फिर एक दो दो चेन डालकर सिंगल crosia से यहाँ पर ज्वाइंट करना है। तो आपको इस तरह से पांच बार इस चेन के अंदर में दो दो चेन डालकर सिंगल crosia से ज्वाइंट करना है।
तो ये आपका फ्लावर बन जाएगा। और फिर इस चेन के अंदर में आपको दो डबल crosia बनाना है, एक, फिर ये दो, दो चेन बनाने के बाद यहाँ पर आपको सिंगल crosia से ज्वाइंट कर लेना है। फिर अगली चेन में आपको दो डबल crosia, फिर सिंगल crosia से यहाँ पर ज्वाइंट करना है। तो इस तरह से आप लोग पांच बार पत्ती को इस तरह से बना लीजिएगा, तो ये आपका फ्लावर बन जाएगा। तो फिर आपको लास्ट में ये ऊल को जॉइंट करके फिर ऊल को तोड़ देना है, तो ये आपका डोरी बनकर कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग डोरी में मैं बता दी हूँ, जो मोती सितारा या सजाना चाहें कुछ चीज़ से तो आप लोग इसको भी सजा सकते हैं। तो अब मैं यहाँ से आपको इसका, इसको बंद करने के लिए बता रही हूँ। जो खोइछा इसमें रखकर आप लोग इसको बंद करिएगा। तो आप लोग बीच में इस तरह से crosia से ऊल को जॉइंट कीजिएगा और फिर यहाँ से आपको डबल crosia डालते हुए दस डबल crosia आप लोग बीच में डाल लीजिएगा और कम से कम बीस बार आगे आपको ऊपर इसको बुनना है। तो आपको इधर और इधर इस तरह से तीन उंगली इधर हुआ है, तीन उंगली इधर छोड़ के आपको यहाँ दस बार डबल crosia बनाते हुए फिर आप इधर वापस मुड़ जाइएगा और इसके ऊपर ऊपर आपको इसी डबल crosia को दोहराते जाना है। तो आपको ऊपर बीस बार इसको या आपको जितना में ये बंद हो जाए इसका एक ढक्कन लगाने के लिए या फैंसी बटन या फ्लावर भी लगा सकते हैं। तो मैं आपको ये ऊपर बनाकर उसके बाद दिखाती हूँ। तो इस तरह से आप लोग इसको बंद करने के लिए इसका बनाइएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, लास्ट लाइन में आप लोग साइड में तीन डबल crosia और फिर एक, दो, तीन, चार चार चेन और फिर साइड में तीन डबल crosia डालिएगा। और आगे में आप लोग इसको लगाने के लिए एक छोटा सा पम पम एक छोटा सा फ्लावर या आप लोग फैंसी बटन सिल लीजिएगा और उसके बाद आप लोग यहाँ से ऊल को कट कर लीजिएगा। तो देखिए ये अब इस तरह से इसका ढक्कन लगाने वाला बन गया है। तो आप लोग इसमें खोइछा रखकर फिर आप लोग इसको इस तरह से यहाँ पर बंद कर सकते हैं। तो मैं अब वीडियो को यहीं समाप्त करती हूँ। अगर आप लोगों को कुछ पूछना हो तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching my video.